हलो दोस्तों मैं हूँ आपका होस्ट यूसूफ चैक्स तो सबसे पहले मैं बता दूँ कि यह जो रिकॉर्डिंग हो रही है यह हो रही है हमारे असूज जैनफोन मैक्स प्रो एम टू के कैमरा से 1080p के साथ तो यह एक कैमरा टेस्ट भी हो जाएगा इस फोन का वीडियो क्वा पाने बीडेस्टर है तो इस तरह सेटिंग में जाना है चीक फॉर अपडेट बटन पर क्लिक करना है और आपको यहां पर अपडेट शो हो जाएगा अगर आप एक पुराने यूजर है मिवाई 9 या मिवाई 10S टेवल के और आप आना चाहते हैं बीटा प्रोग्राम है तो जाना होगा जो रॉम आप डाउनलोड करोगे उसको यहां से खोजना होगा बेसिकली डाउनलोड फोल्डर के अंदर रॉम जाता है उस पर क्लिक करना होगा वेरिफाय करके इंस्टॉल कर लेना जब भी आप रॉम इंस्टॉल करो या अपडेट करो तो ध्यान रखना कि आ वही me account मांगे तो ऐसे मैं आपको दिक्कत हो जाएगी आपके phone पे lock लग जाएगा और बहुत सारी दिक्कत हो सकती है तो यह एक warning है आपके लिए कि अगर आप कर रहे हो तो इस बात को हमेशा याद रखो तो यहाँ पर मुझे कोई भी focus करने का option नहीं दिखता है खेर तो बात करते हैं update की MIUI 8.12.20 बीटा update था तकरीबन सारे devices के लिए आ गया बट जहां तक मुझे पता चला note 5 के लिए नहीं आया WhatsApp पे मैंने लोगों को message किया था कि आपको क्या क्या feature मिला लेकिन किसी का response इस बार नहीं आया शायद किसी ने update नहीं किया या लोग busy थे या मैंने late से message किया मुझे नहीं पता बट जो भी है तो यहाँ पे जो भी review होगी वो based on myself होगी तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि इस update में आपको क्या कुछ देखने को नहीं मिलता है चेंज लोग की बात करेंगे तो चेंज लोग में कुछ भी नहीं लिखा हुआ है यह just waste of time ही लगता है अब मुझे खेर तो बात करते हैं कि क्या कुछ नहीं मिलता है तो आपको इसके अंदर Android P तो बिलकुल नहीं मिलता है Camera 2 API का support नहीं मिलता है और ना ही Redmi Note 5 Pro को मिलने के chances नदर आते हैं PUBG आपको HD Graphics का बिलकुल नहीं मिलता है कोई भी 4K नहीं मिलता है और बस यह सारी चीज़ें आपको नहीं मिलती है क्या मिलती है वो बताता हूँ Security Patch जो है वो नया हो गया है बट सारे devices का नहीं 3S Prime में अब Security Patch का अबडेट जो है नहीं आता है और यहाँ पर और क्या क्या है मैं बताता हूँ तो Lock Screen Black होता था उस चीज़ को Fix किया गया है साथे साथ वीडियो जब आप Play करते थे Land Scap Mode में तो Like मैं अभी कौन सी वीडियो प्ले करूँ हाँ मेरे फोन में मेरी वीडियो तो ज़रूर होगी ओके तो यहाँ पर यह मेरी एक वीडियो है और इसे ही मैं प्ले कर रहा हूँ अब यहाँ पर आप देखोगे के उपर में December 22 लिखा हुआ है यहाँ छोड़ा सा पहले यह चीज नहीं होता था अब यह चीज होता है यह एक अच्छे चीज नहीं आपको मिली है कैमरा में कोई भी improvement नहीं हुआ है नहीं कोई issues हुए है ठीक है उसके बाद MIUI music में भी अब add आने लगा है अब यहाँ पर आपको जो मैं बता हूँ features क्या क्या मिले हैं उस पर भी हम लोग आ जाते हैं तो यहाँ पर अगर आप setting में चलोगे about phone में यहाँ नीचे में जो है इस phone में आपको कुछ नहीं देख रहा है नहीं न देख रहा है बट यहाँ पर कुछ features आए हैं like important safety info के नाम से sorry यह देख रहा है माफ़करना यहाँ पर आपको कुछ details मिल जाती है safety के regarding यह आपको नया देखने को मिला है verification वाला option यहाँ पर एक और होगा वो इसमें नहीं दिख रहा है बट वो अंदर था बाहर आ गया है note 5 pro ने pro में हर्शिर भाई ने बताया है आप उनकी वीडियो देख सकते हो storage setting के अंदर आपको कुछ नया मिला है यहाँ पर हम चलते हैं सीधा storage में और यहाँ से तो नहीं होगा setting से चलते हैं यहाँ पर wallpaper और यह कहांगी है storage storage के अंदर option में आएंगे तो यहाँ पर cleaner का एक option आपको दिखेगा और वो option नहीं आया है मेरे phone में जिसकी बात मैं आप से कर रहा था मतलब 3S Prime में नहीं आया है यहाँ पर एक 3. menu आगया है जिसके अंदर directly आप चून सकते हो storage कि आपका जो storage है वो कौन सा storage काम करेगा memory काम करेगा internal वाला या external वाला data को store करने में इस type का something option आया है इसके इलावा अगर आप developer mode में जाओगे तो यहाँ पर भी आपको एक नया option देखने को मिलेगा so चलते हैं यहाँ पर additional settings additional settings और developer मेरा on है या नहीं on है मुझे खुद नहीं पता I think नहीं on है ओके developer mode अगर आपके phone में on नहीं है तो इसको on करने का तरीका बहुत ही simple है अपने about phone में जाना है ठीक है और यहाँ पता है कौन सा version device name में तो नहीं मेरे ख्याल से android version android version में नहीं मैं भी कभी कोई बूल जाता हूँ यार miui version पर 2-4-5 बार क्लिक करोगे तो developer mode जो है उन हो जाता है उसके बाद आपको जो है यहाँ पर additional settings के अंदर यह देखने को मिलता है आपका developer mode यह रहा developer mode developer mode में एक feature आया है जो कि कुछ लोगों के लिए खास हो सकता है कि home screen और जो home screen का password होता है यहाँ पर इसमें नहीं आया है यह Redmi Note 5 Pro में देखने को मिलेगा और हर्षित भाई ने वीडियो बनाई है इसकी तो उससे क्या होता है कि जब आप home screen का जो आपके password होता है light देखो यह मेरा password है तो मैं अगर इसे भूल गया तो वो एक backup password होता है इस password को reset करने के लिए वो Note 5 Pro में आया है photo जोड़ करके आप जो है बना सकते हो कोई भी एक item मतलब एक video बना सकते हो actually कहा जाए तो इस तरह से जो कि यहाँ पर मुझे creativity collage बनाने का option बस देख रहा है और वो नहीं देख रहा है एक video बनाने का option आयाता है तो यह भी सिर्फ Redmi Note 5 Pro में है sorry 3S Prime में नहीं आया है इसके इलावा जो है उसके अंदर आप music वगरे भी add गर सकते हो एक video बन जाएगा photos का तो वो यहाँ पर देखने को नहीं मिलता है और यहाँ पर है SOS आ गया है ठीक है emergency के लिए तो यह तो Indian government के तरफ से आया है और मैं देख लेता हूँ कि हमारे phone में देखने को मिलता है या नहीं मिलता है यह setting तो emergency broadcast यहाँ पर है वो नहीं है जो आया है मतब वो भी update जो है वो 3S Prime में नहीं आया है Note 5 Pro में आया है भाई 3S Prime में कुछ दिया भी है कि नहीं दिया है खेर कोई बात नहीं यहाँ पर आपको एक और चीज़ देखने को मिलती है वो है जैसे आपने यूज किया होगा तेज का payment gateway ठीक है मतब अब अब है जिससे आप payment कर सकते हो UPI app तो वैसा ही MI ने भी निकालने की कोशिश की है और MI account से sync होके वो चलता है मेरे phone ने मेरा account login नहीं है तो मैं यहाँ पर वो चीज़ आपको दिखाऊंगा नहीं मैं जस्ट बता दे रहा हूँ कि MI pay account आया है बट अभी use मत करना अभी उसमें कई सारे bugs हैं अगर आप Google Play पे यूज करते हो Phone पे यूज करते हो PayDM यूज करते हो तो ज़रूरी नहीं है कि आप MI pay भी use करो बट मैं कोशिश करूँगा कि further एक वीडियो आपके लिए उसकी dedicated ले के आऊ बट यहाँ पे वो नहीं देखा पाऊंगा sorry तो यह थी सारे features और यह थे सारे bugs bugs और कुछ तो यहाँ पे नहीं है जो आपको देखने को नया मिले या मैं कहूँ कि सच में बहुत अच्छा है बात करते हैं बैटरी वैक अप की तो बैटरी वैक अप में हमें कोई भी work देखने को नहीं मिलता है एक और feature है कि lock screen पे glance चलेगा यानि कि wall papers जो होंगे उस photo की और उसके regarding एक story आपको देखने को मिलेगी तो वो भी ठीक से उतना work नहीं करता है और सब devices के लिए अभी तक नहीं आया है तो यहाँ पर मैं देख लेता हूँ मेरे phone के लिए आया है कि नहीं आया है जैसे कि मैं देख पा रहा हूँ 3S Prime में अभी भी नहीं शो हो रहा है बट वो भी रिड्मी वाल्पेपर casual नहीं है यह है वाल्पेपर causal शायद है देख लेते हैं शायद यही है जो भी है तो यह feature आया है तो अगर आप चाहो तो इस वो यूज़ कर सकते हो और I think Note 5 Pro में तो बिलकुल आया है और यहाँ पर glance category यह देखो इसमें भी आ गया है तो अगर आप इसे follow कर लेते हैं तो अब इसके regarding आपके screen पर wallpaper चलता रहेगा जब आपका update wallpaper using mobile data तो अगर आप इसको on करते हो तो याद रखो आपका net भी जो है वो कहीं न कहीं खर्चा होगा रात के बज़े ने दो और इस video में बस इतना ही I hope आपको अच्छी लगी हो और मैंने बता दिया PUBG में कुछ नहीं आया है और यहाँ पर कुछ bugs आया है और एक दो phone के लिए suspend होगा है जिसमें से मैं जानता हूँ कि Note 5 के लिए suspend हो गया है आपके phone में update आया है कि नहीं कैसा चल रहा है कुछ bugs तो नहीं है और भी इसके regarding जो भी आप जानते हो या पूछना चाते हो या बताना चाते हो प्लीज कमेंट करो क्योंकि अगर मुझसे कुछ छुट गया और आप बता दोगे तो उससे किसी और का फाइदा हो जाएगा अब इस वीडियो में बस सकता ही मैं मिलूँगा आपसे अगली वीडियो में तब तक किल दोस्तों have a great day वीडियो अच्छी लगी हो तो like कर देना और like एर ज़रूर से कर देना कुछ पूछना है तो comment section पूछ सकते है नए हैं चनल को subscribe कीजिए और उस घंटी को दबाईए ताकि आप देख सके हमारी वीडियो से इसी तरह हमारी चैनल पे और ये थी full review मेरी एक दिन लगबग यूज़ करने के बाद मैंने पांच बज़े अपज़े इंस्टॉल किया था और अभी ढाई बज़े रात के और एक बग जो है मुझे महसूस हुआ 3S Prime में वो ये है कि मेरे 3S Prime के अंदर बहुत बड़ी दिक्कत आ गई है कि मेरा mini drop काम नहीं कर रहा है मतलब पदा नहीं बट मैं शेयर नहीं कर पा रहा हूं इससे वीडियो तो आप बताओ कि आपके फोन में भी ऐसा कुछ हुआ है या नहीं हुआ है मैं मिलूँगा आपसे अगली वीडियो में तब तक कि दोस्ते have a great day